नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका job news Adda YouTube channel में। दोस्तों एक और लेटेस्ट वैकेंसी की डिटेल के साथ फिर से हाजिर हैं। तो दोस्तों ये वैकेंसी जो है ये अनाउंस हुई है पंजाब में। पंजाब का जो विधानसभा सेक्टर है वहाँ पे ये वैकेंसियाँ अनाउंस हुई है। गाइज पीडीएफ की पहली लाइन जो है वो गौर से देखिए, आरजी या टेम्परेरी असामिया, ये बात यहाँ पे लिखी हुई है गाइज, बट इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। कोई भी वैकेंसी जो है, बहुत सारी वैकेंसियों में आरजी या टेम्परेरी वर्ड लिखा हुआ होता है, बट ये कॉन्ट्रैक्ट बेस बिल्कुल नहीं है। इस बात में कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट बेस वैकेंसीज होती हैं गाइज उनमें टाइम लिमिट दी होती है, यानी कि सिक्स मंथ, वन ईयर या फिर मैक्सिमम टू ईयर की उनकी लिमिट रहती है। इससे ज़्यादा टेम्परेरी वैकेंसियाँ जो कॉन्ट्रैक्ट बेस होती है उनकी लिमिट नहीं होती। तो गाइज इसके बाद बात करें इंपॉर्टेंट डेट की, तो आपका फॉर्म जो है 22 मार्च 2019 के शाम 5 बजे तक विधानसभा ऑफिस तक पहुंच जाना चाहिए। अगर इसके बाद में आपका फॉर्म पहुंचता है तो वहां ड्यू कर दिया जाएगा और आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो गाइज चलिए फटाफट से देख लेते हैं वैकेंसी डिटेल। तो गाइज फर्स्ट वैकेंसी की बात करें सिस्टम एनालिस्ट की, इसके अंदर आपकी सैलरी होगी पंद्रह हजार छह सौ रुपये से लेकर के उनचालीस हजार सौ रुपये प्लस चौपन सौ रुपये मिलेगा आपको ग्रेड पे। क्वालिफिकेशन की बात करें गाइज तो आपके पास होना चाहिए post graduate in computer application या फिर information technology, computer science, computer engineering, computer technology. ठीक है गाइस, ये कुछ क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए जो सारी की सारी कंप्यूटर से रिलेटेड है। प्लस फाइव ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपने टेंथ में पंजाबी क्लियर की होनी चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे सेकंड वैकेंसी निकली हुई है असिस्टेंट प्रोग्रामर की। यहाँ पे दस हजार रुपये से आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाएगी, चौंतीस हजार आठ सौ तक पहुंच जाएगी गाइस। चौवालीस सौ रुपये आपको ग्रेड पे मिलेगा गाइस। सेम क्वालिफिकेशन इसमें भी आपको चाहिए, बट एक्सपीरियंस जो है गाइस इसमें आपको तीन साल का होना जरूरी है। ठीक है, नेक्स्ट वैकेंसी की बात करें गाइस तो क्लर्क की है। यहाँ पे दस हजार तीन सौ रुपये से आपकी सैलरी स्टार्ट होगी, चौंतीस हजार आठ सौ रुपये तक पहुंच जाएगी गाइस, प्लस बत्तीस सौ रुपये आपको ग्रेड पे यहाँ पे दिया जाएगा। इसमें गाइस क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास ग्रेजुएशन होना जरूरी है, प्लस आपकी टाइपिंग स्पीड तीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और एक सौ बीस घंटे का कंप्यूटर का डिप्लोमा आपके पास होना जरूरी है गाइस, मान्यता प्राप्त बोर्ड से। नेक्स्ट वैकेंसी है गाइस यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर और डाटा एंट्री ऑपरेटर की। ठीक है गाइस, दोनों वैकेंसियों की सैलरी समान है, क्वालिफिकेशन भी लगभग सेम ही है और आपकी जो टेंथ में पंजाबी क्लियर है और आपकी टाइपिंग स्पीड तीस वर्ड पर मिनट है तो आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट वैकेंसी जो है गाइस वो है जूनियर अनुवादक की। इसकी सैलरी दस हजार तीन सौ से लेकर के चौंतीस हजार आठ सौ रुपये तक आपकी हो सकती है, प्लस आपको छत्तीस रुपये ग्रेड पे मिलेगा। इसके लिए गाइज आपका ग्रेजुएट होना जरूरी है और टेंथ तक आपकी पंजाबी भी क्लियर होनी चाहिए और आपको अनुवाद करने का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। बात करें गाइज कॉपी होल्डर की पोस्ट की, तो यहाँ पे आपकी सैलरी रहेगी दस हजार तीन सौ रुपये से लेकर के चौंतीस हजार आठ सौ रुपये, ग्रेड पे मिलेगा गाइज आपको बत्तीस सौ रुपये।
क्वालिफिकेशन में गाइज आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, कंप्यूटर एप्लीकेशन का जो है वो ज्ञान भी होना चाहिए और टेंथ में आपकी पंजाबी क्लियर होनी चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। गाइज नेक्स्ट पोस्ट जो है वो है आपकी वॉच एंड वार्ड सहायक। इसमें आपकी सैलरी पाँच हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर के बीस हज़ार दो सौ रुपये तक हो सकती है। प्लस गाइज उन्नीस सौ रुपये आपको ग्रेड पे मिलेगा। इसके लिए आपको किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से प्लस टू क्लियर होना चाहिए गाइज और टेंथ में आपकी पंजाबी भी क्लियर होनी चाहिए। इसमें जो एक्स सर्विस मैन होंगे गाइज उनको पहल दी जाएगी। इसके बाद पोस्ट आती है गाइज सेवादार की। इसमें आपकी आठवीं पास होनी चाहिए और गाइज सफाई सेवक के लिए आपकी पांचवीं पास है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। गाइज फीस की बात करें तो जो जनरल कैटेगरी के लोग रहेंगे उनको गाइज सीरियल नंबर एक से लेकर के आठ तक दो सौ रुपये पे करने पड़ेंगे और सीरियल नंबर नौ से लेकर के दस तक उनको हंड्रेड रुपये पे करने पड़ेंगे। गाइज सीरियल नंबर वन से लेकर के एट तक हम बात करें S T, S C, O B C candidate की या फिर जो आरक्षित कैटेगरी है उन कैंडिडेट की बात करें तो गाइज उनको सौ रुपये पे करने पड़ेंगे और जो सीरियल नंबर नौ से लेकर के दस है गाइज उनमें उनको सिर्फ फिफ्टी रुपये पे करने पड़ेंगे। गाइज ध्यान रखिए जो छूट मिल रही है ये केवल पंजाब के कैंडिडेट्स को ही मिलेगी। अदर स्टेट के जो कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको यहाँ पे कोई फीस की छूट नहीं मिलेगी, उन्हें जनरल कैटेगरी के अंदर ही अप्लाई करना पड़ेगा और उसी की फीस पे करनी पड़ेगी।
गाइज आप अपनी फ़ीस जो है वो इंडियन पोस्टल ऑर्डर से पे कर सकते हैं या फिर डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा भी दे सकते हैं। गाइज ध्यान रखिए आपकी फ़ीस जो है वो रिफंड नहीं की जाएगी किसी भी हाल में।
तो गाइज यहाँ पे अपना डिमांड ड्राफ्ट जो है वो थोड़ा ध्यान से कटवाएं। अगर आपने सही एड्रेस फिल नहीं किया तो आपकी फीस यहाँ पे बेकार हो जाएगी, आपको दोबारा से भरनी पड़ सकती है। तो गाइज चलिए फटाफट से इनकी जरूरी हदायतें भी पढ़ लेते हैं। फर्स्ट हदायत इनकी ये दी गई है गाइज यहाँ पे कि आप जिस पॉलीथीन में डाल करके अपना फॉर्म भेज रहे हो उस पॉलीथीन के ऊपर उस वैकेंसी का नाम स्पष्ट लिखें जिसके लिए आपने अप्लाई किया है। और गाइज यहाँ पे मैं एक बात ये भी क्लियर कर दूं, आप सभी वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास योग्यता है, बट आपको जो है अलग अलग फॉर्म अप्लाई करने होंगे, सभी की अलग अलग फीस पे करनी होगी, ठीक है। गाइज इनकी नेक्स्ट हिदायत ये है कि आप फॉर्म जो है समय से पहुंचा दें। अगर फॉर्म पहुंचने में देरी होती है तो डिपार्टमेंट की कोई यहाँ पे जिम्मेवारी नहीं होगी। गाइज असामियाँ जो निकली हुई है वो बढ़ाई घटाई जा सकती हैं, ये इन पे डिपेंड है डिपार्टमेंट पे। और गाइज जो भी आप ड्राफ्ट कटवाएं उसके पीछे जो है अपना नाम लिखिए, फादर नेम लिखिए, प्लस अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी लिखिए। और गाइज इंपॉर्टेंट बात ये कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट फॉर्म के साथ सेंड नहीं करने हैं। गाइज फॉर्म जो है आपको इस पीडीएफ के लास्ट में मिल जाएगा। पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, वहां जाकर के आप पीडीएफ के साथ फॉर्म डाउनलोड कर लीजिएगा। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।